नमस्कार दोस्तों, आप सभी कैसे हैं? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो आज जो रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करने जा रहे हैं, ये रेसिपी है schezwanchutney की। तो schezwanchutney बनाने के लिए कश्मीरी लाल मिर्च जो भरवा अचार के लिए बनता है ना, वो लाल मिर्च हम ले लेंगे, चार पाँच बड़ी लाल मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा, और इसे मोटे मोटे काट लेंगे। उसके बाद फिर हम इसको करेंगे ग्राइंड। ये बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस चटनी बनता है। और फिर उसके लिए हम जितना लहसुन लेंगे उतना ही क्वांटिटी में हम मिर्च लेंगे। ये दोनों का क्वांटिटी सेम होना चाहिए। अदरक आप कम बेसी कर सकते हैं, तो अदरक हम ज़्यादा नहीं खाते हैं इसीलिए हाफ इंच लिए हैं। अगर आप खाते हैं तो थोड़ा और इसका क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। मेरे घर में अदरक ज़्यादा नहीं यूज किया जाता है, थोड़ा बहुत यूज कर लेते हैं। तो ये देखिए सारा चीज़ कट छट के रेडी हो गया, साफ़ सुथरा हो करके। तो अब इसका देखिए फाइन सा पेस्ट बनाएँगे, बहुत ही स्मूथ, बहुत दरदरा। अगर आप खाना चाहते हैं, खाते हैं, पसंद करते हैं अचार चटनी में दरदरा, तो दरदरा, नहीं तो स्मूथ सा एक पेस्ट, पेस्ट बनाएँगे। और कढ़ाई का रखेंगे गैस के ऊपर और उसमें चार बड़ी चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। उसके बाद डालेंगे हम क्यूमिन सीड्स, जीरा एक चम्मच। जीरा को अच्छी तरह से चटकने देंगे। जब जीरा अच्छी तरीके से चटक जाए तो फिर इसमें हम डालेंगे सौंफ, ये भी थोड़ा सा एकदम एक चम्मच, ताकि क्रंचनेस रहे मसाले की। और उसके बाद फिर हम जो पेस्ट बना करके प्यूरी रखे हैं वो उसमें डाल देंगे। डाल करके अच्छी तरीके से इसको हम भूनेंगे चार पाँच मिनट के लिए। तो अगर आपको ये पेस्ट थोड़ा सा दरदरा पसंद है तो दरदरा पीसे, हम स्मूथ पूरा पीसे हैं। तो उसको अच्छी तरीके से डालने के बाद फिर आगे का प्रोसेस हम करेंगे। तो ये चटनी बहुत ही टेस्टी डिलीशियस बनता है। आप किसी भी चीज़ के साथ इसे खा सकते हैं, जैसे कि अचार है, पराठा है, चावल है, दाल है, बहुत अच्छा लगता है। और ये schezwanchutney होता है ना, आप चाउमीन वगैरह में भी डाल सकते हैं, कभी ब्रेड पे भी स्प्रेड कर सकते हैं। तो जैसे इसको खाना हो आप schezwanchutney उस तरीके से खा सकते हैं। होममेड शेजवान बहुत ही टेस्टी होता है, मार्केट वालों से बहुत अच्छा। तो अब हम इसमें डालेंगे नमक। नमक दो चम्मच के करीब डालें हैं, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। और थोड़ा सा हल्दी पाउडर, क्योंकि हमारे बिहार में तो भाई बिना हल्दी का खाना शुभ माना ही नहीं जाता है। जब ये है ना कढ़ाई छोड़ने लगे तो तेल डालना, मसाला डालना है। तो इसमें हम दो, दो ढाई बड़ी चम्मच अचार मसाला डाले हैं, जो कि अचार मसाला का ये रेसिपी मेरे चैनल पे दिया गया है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में हम डाल देंगे। ये होममेड अचार मसाला है। इस जगह पे आप आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं या तो फिर चा-, ये चाट मसाला भी डाल सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा क्वांटिटी उसका भी ज़्यादा रहता है। तो ये होममेड अचार का मसाला हम डाले हैं ढाई चम्मच के करीब, बड़ी चम्मच से, और फिर हाफ चम्मच डाले हैं हम लाल मिर्च पाउडर।
और ये देखिए पूरा मसाला भून करके लगभग रेडी हो चुका है क्योंकि कढ़ाई छोड़ रहा है। तो इसी तरह तरीके से आप भी schezwan chutney बनाएँ, बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बनेगा। जो मार्केट से आप लाते हैं ना, उससे कहीं ये बेहतर होगा। और होममेड भी होगा, किसी तरह का कोई मिलावट का झंझट नहीं है, बहुत ही टेस्टी होता है। तो देखिए पूरा तेल रिलीज़ कर रहा है धीरे धीरे कढ़ाई छोड़ रहा है। तो इसी टाइम पे हम इसमें दो बड़ी चम्मच विनेगर डालेंगे और फिर इसको हम मिक्स कर लेंगे। विनेगर डालने के बाद ये लो फ्लेम पे हम दो तीन मिनट चलाएँगे इसको अच्छे तरीके से ताकि ये पक जाए और एकदम लो फ्लेम पे ही रखना है। तो बस किचन में रखे हुए चार इंग्रेडिएंट्स से आप अपने घर में schezwan chutney बना सकते हैं, बिल्कुल चार चीज़ों से। ये आपको बिलीव नहीं होगा कि बस चार चीज़ों से schezwanchutney घर पे बन सकता है, इतना टेस्टी जो हम मार्केट से लाते हैं, बिल्कुल परफेक्ट और शुद्ध। तो अगर ये रेसिपी आपको मेरा मेरा रेसिपी आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें, कमेंट करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आपको इजी वे में बहुत सारे रेसिपी है जो आपके किचन में मिलेगा। आप अपने, आप इस रेसिपी को बनाइए, अपने फैमिली एंड फ्रेंड के साथ इंजॉय कीजिए। बहुत ही डिलीशियस रेसिपी है, बहुत ही टेस्टी है। और इसको ये करीब तीन चार मंथ के लिए स्टोरेबल भी है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। आप फ्रिज में रख करके लंबे समय तक इसे खा सकते हैं, बाहर भी इसे तीन चार महीने तक रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बिल्कुल ही मस्त रेसिपी रेसिपी है। तो आप भी इस रेसिपी को एक बार ट्राई कीजिए और और फैमिली एंड फ्रेंड के साथ एंजॉय कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, तभी पूरे फ्रेंड में और फैमिली में बनेगा। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें।